Hello everyone, welcome you all in lokesh sir unlimited study zone. तो स्टार्ट कर रहे हैं KVS PGT में जो क्वेश्चंस आए हुए थे 2023 एग्जामिनेशन में, उनके हम क्वेश्चंस एंड आंसर देखेंगे। तो टॉपिक क्या है? CCLE यानी कि creating conducive learning environment. Okay, creating conducive learning environment के हम क्वेश्चंस देखेंगे। क्वेश्चन नंबर 71 टू 80 तक के क्वेश्चंस चलेंगे। आइए देखते हैं क्वेश्चन नंबर 71। ओके, देखिए, In modern context, the best mental health of the student and teachers can be ensured by yogasana and pranayama, physiotherapy, mathematical and mental exercises, organizing social gathering. Okay, आधुनिक संदर्भ में शिक्षार्थी और अध्यापकों की श्रेष्ठ मानसिक स्वास्थ्य, देखिए यहाँ पर मानसिक स्वास्थ्य की बात हो रही है, किसके द्वारा सुनिश्चित किया गया है? योगासन और प्राणायाम, है ना, और क्या है, फिजियोथेरेपी, गणितीय और मानसिक अभ्यास, सामाजिक सभाओं को आयोजित करके। तो यहाँ करेक्ट आंसर क्या होगा? योगासन और प्राणायाम, क्योंकि बात हो रही है मेंटल हेल्थ की, तो करेक्ट आंसर होगा इसका योगासन और प्राणायाम। देखिए यहाँ पर गलत आंसर दिया बच्चे ने, सामाजिक सभाओं को भला आयोजित करके कैसा काम चलेगा, तो करेक्ट आंसर इसका क्या होगा? योगासन तथा प्राणायाम। चलिए क्वेश्चन नंबर 72 की तरफ चलते हैं। Question number 72, the right, the right of person with disability act in came in which year, मतलब कि डिसेबिलिटी के लिए जो एक्ट है वो किस वर्ष आया है? Right of person with disability मतलब कि दिव्यांगों के लिए अधिकार किस एक्ट में आया है? 2014, 2016, 2018, 2020। Okay, right of person with disability, बताइए इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? ओके, तो इसका करेक्ट आंसर है 2016। ओके, इसका करेक्ट आंसर जो है 2016। यस, चलिए नेक्स्ट देखते हैं अगला question. In, uh, in term of education progress, which one of the following groups is the largest, है ना। एजुकेशन इन प्रोग्रेस, शिक्षा प्रगति के संदर्भ में निम्न में से कौन सा समूह सबसे बड़ा है? आदिवासी, अनुसूचित जाति, झुग्गी झोपड़ी निवासी या बालिकाएं। बताइए सबसे बड़ा ग्रुप कौन सा है? ओके, देखते हैं स्टूडेंट्स ने क्या इसका आंसर दिया है। 4 दे, दे रहे हैं आंसर। बताइए आप लोग, बताइए इसका आंसर क्या है 73 का। ओके, एग्जैक्टली करेक्ट आंसर इसका बालिकाएं, यानी कि फोर्थ जो ग्रुप है, गर्ल्स जो है शिक्षा प्रगति के संदर्भ में सबसे बड़ा ग्रुप है। चलिए क्वेश्चन नंबर 74 करते हैं। Which of the following can be easily handled by the school teacher? Which one of the following can easily handled by school teacher? Autistic children, child, child with IQ 72, a child with dyscalculia, a psychotic child. Okay, तो बताना है आपको कि इसमें से कौन सा मतलब शिक्षार्थी या बच्चा शिक्षक के द्वारा आसानी से समझ जाएगा। अस्वलीन बालक, आ, 72 बुद्धि लब्धि वाला बालक, डिस्कैलकुलिया वाला बालक या एक मनोविकृति वाला बालक। ओके, बताइए कौन सा बड़े आसानी से संभल जाएगा। क्वेश्चन नंबर कौन सा है ये? ये क्वेश्चन नंबर चल रहा है 74।
ओके, देखिए करेक्ट आंसर इसका दो दिया है बच्चों ने और राइट आंसर भी इसका दो है। 72 बुद्धि लब्धि का जो बालक होगा वो बड़े आसानी से समझ जाएगा, तो करेक्ट आंसर इसका दो ही है, यहाँ पे वन मार्क्स जाएँगे। चलिए अगला क्वेश्चन चलते हैं, question number 75। Uh, among the following options which one is easier for school seeking partnership? Which one is easier for a school seeking partnership? Neighbouring schools, industry, parent and community, adjoin government offices. भागीदारी के इच्छुक एक स्कूल हेतु निम्न में से कौन सा, भागीदारी के इच्छुक एक स्कूल हेतु निम्न में से कौन सा विकल्प आसान है? पड़ोसी स्कूल, उद्योग, अभिभावक एवं समुदाय या निकटवर्ती सम, सरकारी कार्यालय। ओके, मतलब कि एक, एक स्कूल है वो भागीदारी चाहता है, तो इसमें से कौन सा आसान विकल्प है? ओके, बताना है आपको कि इसमें से सबसे आसान विकल्प कौन सा है। कौन सा क्वेश्चन नंबर है ये? 75, बताइए। तो करेक्ट इसका आंसर है क्या? थ्री, पेरेंट्स एंड कम्युनिटी इसका राइट आंसर है। बहुत लोगों ने इसका आंसर सही दिया है, पेरेंट्स एंड कम्युनिटी। चलिए क्वेश्चन नंबर सिक्स, सेवेंटी सिक्स देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 76 क्या कह रहा है? Higher education institution can develop the best partnership with school by training school teacher, organizing competency based activities for the school teacher, sharing their physical and human resources, select best student, student from for schools and giving them advanced training material. उच्च शिक्षा संस्थान स्कूलों के साथ सर्वश्रेष्ठ भागीदारी कैसे कर सकते हैं? स्कूली अध्यापकों को प्रशिक्षण देकर के, स्कूली अध्यापकों हेतु दक्षता आधारित गतिविधियाँ आयोजित करा के, अपने भौतिक और मानवीय संसाधन साझा करके, स्कूल से सर्वश्रेष्ठ शिक्षा, शिक्षार्थियों को छांट करके, उन्हें उन्नत अधिगम सामग्री दे करके। बताइए एक बार करेक्ट आंसर कौन सा होगा? ओके, कौन सा क्वेश्चन है? क्वेश्चन नंबर 76 है, बताइए करेक्ट आंसर। ओके, बहुत सारे बच्चे इसका आंसर थ्री बता रहे हैं चैट बॉक्स में कि उन्हें अपने भौतिक और मानवीय संसाधन साझा करके। देखते हैं करेक्ट आंसर क्या है क्वेश्चन नंबर 76 का। बिल्कुल सही है करेक्ट आंसर है बच्चों का, और यहाँ भी थ्री किया गया है। ओके, तो अपने मानवीय संसाधन साझा करके। चलिए क्वेश्चन नंबर 77 देखते हैं क्या है। तो देखिए क्वेश्चन क्या है, which of the following can best develop the spirit of the inquiry and awareness among the learners secondary school level. बताइए कि, अ, माध्यमिक स्कूल पर अधिगमकर्ताओं में परिप्रेक्ष्य और जागरूकता की भावना हेतु निम्न में से कौन सा सर्वश्रेष्ठ है? कौन सा सर्वश्रेष्ठ है जागरूकता की भावना हेतु? नंबर वन है parent teacher association in service programme for teachers, hobby classes and long duration science experiments. चलिए अभिभावक शिक्षक समितियां, शिक्षकों हेतु सेवाकालीन कार्यक्रम, अभिरुचि क्लब या लंबी अवधि के विज्ञान के प्रयोग। चलिए आंसर दीजिए इसका बच्चों, चैट बॉक्स में भी आप लोग आंसर लिख सकते हैं। Which of the following can best develop the spirit of the inquiry, spirit of inquiry and awareness among the learners at secondary. देखिए लर्नर की बात की जा रही है, amongst the learners, okay, among the learners, learners में कौन सा है? माध्यमिक स्कूल पर अधिगमकर्ताओं में परिप्रेक्ष्य और जागरूकता के लिए क्या कर सकते हो आप?
ओके बताइए तो करेक्ट इसके ज़्यादातर आंसर क्या आ रहे हैं? अभिरुचि क्लब आ रहे हैं, सी ऑप्शन आ रहा है। चलिए देखते हैं करेक्ट आंसर इसका क्या है। ओके तो इसका करेक्ट आंसर 77 का करेक्ट आंसर यहाँ पर देखिए दिया जा रहा है फोर ऑप्शन, लंबी अवधि के long duration science experiments, long duration science experiments मतलब परिप्रेक्ष्य और जागरूकता की भावना बढ़ाने के लिए लंबी अवधि के विज्ञान के प्रयोग यूज़ किए जा रहे हैं। ओके, ये इसका आंसर है। तो यहाँ पे जो आंसर दिया गया है स्टूडेंट्स के द्वारा वो गलत है, यहाँ पे टू दिया गया है, मतलब कि शिक्षकों हेतु सेवाकालीन कार्यक्रम। अरे ये क्या बात हुई, ये तो बिल्कुल ही गलत है भाई, शिक्षक की बात ही क्या सेवाकालीन कार्यक्रम क्यों करवाओगे भाई, है ना। तो ये तो टोटली फॉल्स आंसर है, मैं मानूँगा जिस भी बच्चे ने दिया है। चलिए क्वेश्चन नंबर 78 की बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर 78 क्या कह रहा है देखिए, which one of the following combination can be best fulfil the objective of conducting school assembly, punishing naughty student, every day reading some part of the classic book, physical fitness experience exercise, sharing discussions of PTA meetings, addressing general issues of the school. बताइए इसमें से कौन सा बेस्ट होगा। तो देखिए एक चीज़ तो है, everyday reading some part of a classic book, तो पनिशिंग नॉटी स्टूडेंट तो ये पार्ट होना नहीं चाहिए, मतलब कि आप असेंबली में नॉटी स्टूडेंट को पनिश करना शायद गड़बड़ होगा। प्रातः सभा को चलाने के लिए उद्देश्यों की पूर्ति है तो निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प सर्वश्रेष्ठ होगा? शरारती छात्रों को दंडित करना, किसी एक शास्त्रीय क्लासिकल बुक के कुछ अंश पढ़ना, शारीरिक व्यायाम, तो ये तो होना चाहिए शारीरिक व्यायाम। ओके, तो थर्ड पार्ट देखिए इसमें भी है, इसमें भी है और इसमें भी है, इसमें भी है, वाह, मतलब कि चारों पार्ट है। चलिए अगला है अभिभावक शिक्षक की बैठकों के निर्णय साझा करना। हाँ तो ये भी थोड़ी सी इंपॉर्टेंट बात लग रही है। तो फोर्थ वाला पार्ट देखिए, फोर्थ वाला पार्ट इसमें आया हुआ है, ओके, और किसी में नहीं आया है। स्कूल के सामान्य मुद्दों पर बोलना, तो स्कूल के जो जनरल पॉइंट्स हैं उस पर बोलना। फिफ्थ, तो सामान्य मुद्दों पर बोलना जाना चाहिए कि नहीं बोला जाना चाहिए। और एक और चीज़ है, किसी एक शास्त्रीय क्लासिकल बुक के कुछ अंश पढ़ना, तो ये भी इंपॉर्टेंट होता है। कोई क्लासिकल बुक है उसके थोड़े से अंश पढ़े जा सकते हैं मोटिवेशन वगैरह के लिए। तो ऑप्शन टू जो है इसमें भी आ रहा है, इसमें भी आ रहा है और इसमें भी आ रहा है, मतलब ऑप्शन नंबर टू के चांसेस थोड़े से ज़्यादा लग रहे हैं ऑप्शंस को देखने के लिए। अब आप सोच करके बताइए कि कौन सा करेक्ट ऑप्शन आप कहेंगे, बताइए। ओके, तो इसका करेक्ट ऑप्शन है option number one. Okay, option number one में कौन कौन से हैं? टू है, मतलब किसी एक श्रेष्ठ शास्त्रीय बुक के कुछ अंश पढ़ना। ओके, फिर थ्री आ गया है, माने कि शारीरिक व्यायाम, ये तो सब में ही कॉमन है। और इसके बाद फाइव यानी कि स्कूल के सामान्य मुद्दों पर कुछ बोलना, ठीक है ना। तो इसका करेक्ट आंसर क्या है? टू थ्री एंड फाइव यानी कि ऑप्शन नंबर वन। बट यहाँ पे ऑप्शन नंबर फोर करा है बच्चे ने, तो इसको जीरो मिल जाएँगे। चलिए नेक्स्ट करते हैं क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सेवेंटी नाइन। चलिए, which committee talk of education for human and enlightening society, which committee talked of education for human and enlightening society.
मानवीय और प्रबुद्ध समाज के लिए शिक्षा की बात किस समिति ने की थी? Raghurajan committee, Acharya Ram Murthy committee, Yashpal committee या आचार्य नरेंद्र देव कमेटी? तो ये रटने वाला क्वेश्चन है, बताइए कि किस कमेटी ने ह्यूमन एंड एनलाइटेड सोसाइटी के बारे में बात की थी। ओके, तो यहाँ पर तो बच्चे ने आंसर थ्री दिया है जो कि बिल्कुल गलत है। इसका करेक्ट आंसर है सेवेंटी नाइन का ऑप्शन नंबर टू, जो कि है Acharya Ram Murthy committee. Okay, Acharya Ram Murthy committee प्रबुद्ध मानवीय शिक्षा के लिए जो बात की थी वो आचार्य राम मूर्ति कमेटी ने बात की थी। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, question number eighty, which one of the following does not belong to the knowledge domain? Okay, which one of the following does not belong to the knowledge domain? इसमें से नॉलेज डोमेन को कौन सा बिलोंग नहीं करता है? रिस्पेक्टिंग, एनालाइजिंग, एवेल्युएटिंग, इन्फॉर्मिंग। आदर करना, विश्लेषण करना, मूल्यांकन करना या सूचना देना, कौन सा इसमें cognitive domain, sorry knowledge domain, knowledge domain में कौन सा नहीं आता है? ओके, नॉलेज डोमेन में कौन सा नहीं आता है बताइए। ओके, देखिए knowledge domain, which of the following does not belongs to the knowledge domain? Okay बताइए। तो करेक्ट आंसर इसका आ रहा है रिस्पेक्टिंग जो है वो नॉलेज डोमेन में नहीं आता है, मतलब आदर करना जो है वो नॉलेज डोमेन में नहीं है। तो यहाँ भी जीरो मार्क्स दिए जाएंगे, स्टूडेंट ने फोर लगाया, सूचना देना नॉलेज डोमेन में नहीं है, ऐसा नहीं है। नॉलेज डोमेन में सूचना देना तो आता है क्योंकि सूचना बच्चा याद करके दे करके आएगा तो वो नॉलेज डोमेन में है, बट रिस्पेक्टिंग आदर करना नॉलेज डोमेन में नहीं है। डन। तो ये हमारे पूरे के पूरे 80 क्वेश्चन हमने कर लिए हैं। Okay, creating learning, conductive and learning environment KVS के। Thank you so much for being with Lokesh sir unlimited study zone.